भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला रविवार पच्चीस सितंबर को हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा और ये मुकाबला भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे से शुरू होगा। सीरीज का तीसरा मुकाबला काफी रोमांचक होने वाला है क्योंकि दोनों ही टीमें एक एक जीत के साथ बराबरी पर हैं और तीसरा मुकाबला जीतने वाली टीम सीरीज पर कब्जा कर लेगी। इसलिए यह मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए करो या मरो की स्थिति वाला होगा। जो टीम तीसरे और आखिरी टी ट्वेंटी मैच को जीतेगी वो सीरीज पर कब्जा कर लेगी। इस सीरीज में इससे पहले दो मुकाबले खेले जा चुके हैं। पहला मुकाबला मोहाली के मैदान पर खेला गया था जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने भारत को चार विकेट से हराया था और वहीं पर दूसरा मुकाबला नागपुर स्टेडियम में खेला गया था और इस मैच में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराया था। दोनों ही टीमें एक एक जीत के साथ बराबरी पर हैं और तीसरा और आखिरी मुकाबला निर्णायक होगा। जो टीम इस मैच को जीतेगी वो सीरीज पर कब्जा कर लेगी। तो आज की इस वीडियो में आगे हम बात करने वाले हैं कि इस मैच के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन क्या होगी, इसके अलावा पिच रिपोर्ट और मैच रिकॉर्ड के बारे में भी जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में तीसरा टी ट्वेंटी मैच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा और इस स्टेडियम में अभी तक भारत ने सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच खेला है, वो भी दो हज़ार उन्नीस में वेस्टइंडीज के खिलाफ, और इस मैच को भारत ने शानदार तरीके से जीता था। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में इस मैदान पर यह पहला टी ट्वेंटी मैच है। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो हैदराबाद की पिच काफी सपाट है और बल्लेबाजों के लिए मुफीद रही है। इस मैदान पर भी हमें हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिलेगा। यहां खेले गए पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में चार सौ से अधिक रन बन चुके हैं। और मौसम की बात करें तो हैदराबाद में रविवार पच्चीस सितंबर को बारिश की कोई संभावना नहीं है। दोपहर में धूप और शाम को मौसम थोड़ा गर्म रहने की संभावना है। और अब बात करते हैं हैदराबाद टी ट्वेंटी के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मैच के लिए भारतीय टीम स्क्वाड कुछ इस तरह से होने वाली है। नंबर एक पर होंगे कप्तान रोहित शर्मा, जिन्होंने पिछले मैच में बीस गेंदों में छियालीस रन की शानदार पारी खेली थी और उनके साथ ओपनिंग करेंगे के एल राहुल। और तीसरे नंबर पर होंगे किंग कोहली, हालांकि कोहली दूसरे मैच में फ्लॉप हो गए थे। नंबर चार पर होंगे सूर्य कुमार यादव, नंबर पाँच पर होंगे हार्दिक पांड्या और नंबर छह पर होंगे ऋषभ पंत और वहीं पर नंबर सात पर होंगे अक्षर पटेल। अक्षर पटेल ने पिछले मैच में शानदार प्रदर्शन किया था और दो विकेट लिए थे। नंबर आठ पर होंगे हर्षल पटेल, हालांकि इनकी फॉर्म थोड़ा सा चिंता का विषय है। और नंबर नौ पर दिनेश कार्तिक खेलते हुए नजर आएंगे, दिनेश कार्तिक जो कि फॉर्म में चल रहे हैं। और नंबर दस पर होंगे जसप्रीत बुमराह, जो कि पिछले मैच में काफी महंगे साबित हुए थे और दो ओवर में टोटल बत्तीस रन लुटा दिए थे। और हम उम्मीद करते हैं कि अगले मैच में जसप्रीत बुमराह अच्छा प्रदर्शन करेंगे। और वहीं नंबर ग्यारह पर होंगे युजवेंद्र चहल। तो ये थी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि अगला मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया में से कौन जीतेगा? कमेंट करके अपनी राय जरूर दें।